सूर्य मतलब आप जानते हैं सूरज। जैसे हम अभी बात कर रहे थे, सूरज हर तरह की ऊर्जा का स्रोत है। हम आज यहाँ सूरज की वजह से हैं। धरती और चाँद की अपनी भूमिकाएँ हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण सूरज है। अगर सूरज की किरणें इस धरती पर न पड़ें तो जीवन की कोई संभावना नहीं होगी, यानी जीवन खत्म। तो सूरज का संबंध सिर्फ़ प्रकाश से नहीं है। हर पल आपका जीवन सिर्फ़ सूरज की वजह से चल रहा है।
The influence of the planet and the moon is definitely there.
धरती और चाँद का प्रभाव भी निश्चित रूप से है, लेकिन सूरज का जीवन पर बहुत बड़ा प्रभाव है। तो हमने एक चीज़ करने का फैसला किया, सूरज से तालमेल बनाने का। अगर आप सूर्य के चक्रों के तालमेल में हैं तो शारीरिक स्वास्थ्य, खुशहाली, उत्साह, ऊर्जा, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ती, वे हमेशा आपके साथ होंगी। सूरज के चक्र सवा बारह से साढ़े बारह साल के होते हैं। चाँद के चक्र अट्ठाईस दिन के होते हैं। स्त्रियों का शरीर चाँद के तालमेल में होता है। इसी वजह से हम पैदा हुए हैं और इसी वजह से हम यहाँ हैं। ये एक स्तर पर सच है। लेकिन चाहे आप पुरुष हैं या स्त्री, आपके शारीरिक सिस्टम में सूरज का योगदान और प्रभाव ज़बरदस्त है। सूरज न हो तो हमारे शरीर की गर्माहट भी, जो जीवन का लक्षण है, सिर्फ़ सूरज की वजह से है। तो सूरज के साथ तालमेल कैसे बनाएँ ताकि आपके चक्र बारह साल लंबे हों, न कि छोटे। अगर आपके चक्र, अगर आपके शारीरिक चक्र सूरज के चक्रों के साथ तालमेल में हों तो आपकी शारीरिक सेहत बहुत अच्छी होगी, आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। यही हर उस आध्यात्मिक साधना की बुनियाद है जिसकी प्रकृति भौतिक है, जिससे आप प्रकृति के चक्रों के साथ तालमेल बना पाएँ। आपका अस्तित्व प्रकृति में मौजूद चक्रों से मुक्त नहीं है। सूर्य क्रिया का मतलब है अपने भीतरी सूरज को जागृत करना, क्योंकि आपके अंदर भी एक सूरज है, वरना आप शरीर का तापमान कायम नहीं रख पाते, है ना? अगर आप शरीर का तापमान कायम न रख पाएँ तो आप खत्म।
देखिए, आप इस शरीर को या तो अस्तित्व की चाबी बना सकते हैं या इसे अपने जीवन में एक रुकावट बना सकते हैं। अगर आप शरीर को मजबूरी भरी आदतों के साथ जीने दें तो यह साधारण जीवन जिएगा। वही खाना, सोना, बच्चे पैदा करना, यह भी बड़ी चीज है कई लोगों के लिए, क्योंकि किसी अन्य चीज की खोज नहीं की गई है। जीवन कई अलग-अलग आयामों में घटित होता है, हर समय घटित हो रहा है, लेकिन ये ज्यादातर लोगों के अनुभव में नहीं है, दुर्भाग्य से। फिलहाल जीवन ऐसा ही है, सिर्फ एक आयाम का बोध हो रहा है जो कि काफी ठीक लगता है। जब आप अन्य आयाम देखेंगे तभी समझेंगे कि किस चीज की कमी है, है ना? Surya Kriya उस दिशा में एक जबरदस्त सिस्टम है, विशेष रूप से शारीरिक और मानसिक संतुलन के लिए। यह संतुलन इतना महत्वपूर्ण क्यों है? संतुलन बहुत महत्वपूर्ण है। मान लीजिए आप साइकिल चला रहे हैं। क्या आप अब भी साइकिल चलाते हैं? ठीक है, आप साइकिल चला रहे हैं। अगर आप में जरूरी संतुलन नहीं है तो यह अपने आप में दुनिया की सबसे महान चीज है जो आप कर रहे हैं। लेकिन अगर आपका संतुलन बहुत अच्छा है तो आप आसपास देख सकते हैं, मैसेज भेज सकते हैं, साइकिल से फ्लाइंग किस कर सकते हैं, आप जो चाहे कर सकते हैं, आप अपने हाथ छोड़ सकते हैं, आप जीवन में रोमांच ला सकते हैं, क्योंकि आप में संतुलन है। अगर आप में संतुलन न होता तो आप एक ही चीज करते, साइकिल चलाना अपने आप में महान काम होता। फिलहाल ज्यादातर लोगों के लिए जीवन ऐसा बन गया है, पैसे कमाना खुद एक महान काम है, मन को ठीक रखना, मानसिक स्वास्थ्य बनाए रखना खुद में एक महान काम है। बस शांत रहना ही एक महान काम है। जीवन में किसी रोमांच का सवाल ही नहीं है। लेकिन अगर आप शांत और आनंदित हैं और बहुत संतुलित हैं, चाहे जो भी हो जाए आप ऐसे ही रहेंगे, तो आप कई चीजें खोजेंगे, है ना? आप कई चीजें करेंगे, आप जीवन के सभी आयामों की खोज करने की कोशिश करेंगे, जहां भी कोई संभावना होगी आप उसके बारे में जानना चाहेंगे। लेकिन अगर यही खुद एक महान काम है तो आप कुछ भी नहीं करना चाहेंगे। अगर मैं मुश्किल में नहीं पड़ता तो यह काफी है। बहुत से लोग इस स्तर के रिटायरमेंट तक पहुंच चुके हैं। आपको जीवित होते हुए रिटायर नहीं होना चाहिए। आप रिटायर तब होते हैं जब आप मर जाते हैं। आप अपना काम बदल सकते हैं, ऑफिस जाने के बजाय कोई और काम, लेकिन जीवित होते हुए आप रिटायर कैसे हो सकते हैं? आप रिटायर हो गए मतलब आप मर गए, है ना? आप अपना ऑफिस छोड़कर कुछ और कर सकते हैं, ये ठीक है।